आदाब दोस्तों, मैं हूँ शहजाद आलम बर्नी, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा है भारत कैसे हार गया बांग्लादेश से और बांग्लादेश ने कितने साल के बाद भारत से जीत हासिल की है। भारत और बांग्लादेश के बीच अभी तक 32 मैच हो चुके हैं और उन 32 में से 25 भारत जीता है, यानी अब से पहले तक जो है मात्र 5 मैच बांग्लादेश जीता था, एक मैच टाई हुआ था 31 मैचों में। आज 32वां मैच था भारत और बांग्लादेश के बीच वनडे इंटरनेशनल का। भारतीय टीम बांग्लादेश गई हुई है, एक दिवसीय दौरा है, 3 मैचों का ये दौरा है। आज पहला मैच था और बांग्लादेश से भारत की टीम पहला ही मैच हार गई, वो भी एक ऐसा मैच जो जीतते जीतते हारी है। आखिरी विकेट पर बांग्लादेश मैच जीती और वो भी रिकॉर्ड बना करके। बांग्लादेश की टीम ने आज एक रिकॉर्ड बनाया कि 7 साल के बाद भारत से जीती है बांग्लादेश की टीम। लेकिन आश्चर्यजनक बात यह रही कि भारतीय टीम जो अपनी बल्लेबाजी के लिए जानी जाती है वो 200 रन भी नहीं बना पाई। मात्र 41 ओवर और 2 बॉल खेल करके 186 रन पर भारतीय टीम ऑल आउट हो गई। और उसके बाद जब बांग्लादेश की पारी की शुरुआत हुई तो पहली ही बॉल पर बांग्लादेश ने विकेट गंवा दिया। हालात ऐसे हुए कि 136 रन आते आते बांग्लादेश के 9 विकेट गिर गए। आखिरी विकेट पर खेल रहे थे लोग और उन्हीं में एक नाम था मेहदी हसन मिर्जा का, जो 8वें नंबर पर बल्लेबाजी करने आए थे। बांग्लादेश की टीम को जब 9 विकेट गिर गए तब 51 रनों की जरूरत थी, 51 रन्स की जरूरत थी बांग्लादेश की टीम को। और उसी रनों में मेहंदी हसन मिर्जा ने एक बड़ी पारी खेली। 10वें विकेट के लिए रन चेज करते हुए 51 रन बना करके 10वें विकेट पर रन चेज में ये एक रिकॉर्ड बना डाला है। 38 रन नॉट आउट बनाए मेहदी हसन मिर्जा ने, 39 बॉलें खेल करके 4 चौके और 2 छक्के लगाए और 46वें ओवर में एक सौ सतासी रन का लक्ष्य पाकर के 9 विकेट के नुकसान पर बांग्लादेश ने भारत को हरा दिया। जब भारतीय टीम बांग्लादेश दौरे के लिए जा रही थी तब उसके चयन पर भी कई सारे सवाल उठे थे और शायद यही वजह है कि आज भारतीय टीम की बल्लेबाजी पहले खेलते हुए 200 रनों का भी आंकड़ा पार नहीं कर पाई, जिसकी वजह से भारतीय टीम आज पहला ही मैच हार चुकी है। और बांग्लादेश की जो 3 दिवसीय यानी 3 मैचों की जो सीरीज है उसमें बांग्लादेश ने 1-0 से बढ़त बना ली है।
अब सीरीज जीतने के लिए बांग्लादेश को सिर्फ एक मैच और जीतना है और अगर भारत को सीरीज जीतनी है तो आने वाले दोनों मैच जीतने पड़ेंगे। सवाल यह उठता है कि क्या सिलेक्टर्स पर सवाल उठने चाहिए? क्या भारतीय टीम का जो प्रदर्शन है उसमें कुछ खिलाड़ियों को रेस्ट देने की ज़रूरत है? ये कई सारे अहम सवाल तब भी उठे थे जब टीम का सिलेक्शन हुआ था, उस पर कई सारे सवाल उठे थे। आप इस पूरे मामले को किस तरीके से देखते हैं, अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी इंस्टा, ट्विटर और फेसबुक पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।